रेगुलर वालों का सुबह होगा और आपका इवनिंग होगा, ठीक है। वॉइस एक बार बता दीजिए अभी तक सर पेपर कब से। हाँ जी, एग्जाम आपके 16 दिसंबर से स्टार्ट है। First exam business organisation management या मैनेजमेंट अकाउंट कह लो, बिजनेस स्टडी कह लो, उसका एग्जाम है, ठीक है। सभी बच्चों का दिसंबर में है। इनफैक्ट लग रहा था कि जो तीसरे सेमेस्टर वाले का पहले होगा और फर्स्ट सेमेस्टर वाले का बाद में होगा, क्योंकि फर्स्ट सेमेस्टर वालों का एडमिशन लेट हो गया थोड़ा सा इसलिए, लेकिन उल्टा हुआ है, सेमेस्टर वन वालों का पहले पेपर खत्म है, तीसरे वालों का बाद में है। तो एक बात तो आप ये मान लो, आपने पढ़ाई करी या नहीं करी, कॉलेज में प्रोफे-, प्रोफेसर ने पढ़ाया नहीं पढ़ाया, आपको बुक्स मिला नहीं मिला, उससे तो कोई मतलब नहीं है, पेपर तो हो जाएगा टाइम पे, ठीक है। तो उनको ये मतलब ही नहीं है कि आपको क्या मिला। काफी बच्चे बोलते हैं कि सर अभी तो बुक भी नहीं आई, कैसे पढ़ेंगे कैसे करेंगे। तो पेपर जब डेट शीट आ जाएगा, रोल नंबर भी आ जाएगा। रोल नंबर सिर्फ और सिर्फ वन वीक बिफोर, दो तीन दिन पहले ही आता है लगभग लगभग मान के चलो। ऐसा नहीं कि आपको रोल नंबर मिल जाएगा, पेपर कंडक्ट हो जाएगा और ये फाइनल डेट शीट है, इसमें कोई चेंज नहीं होगा चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक है। चलिए सर <laughs> क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। कहता है Paro limited depreciation its machinery ten percent under reducing balance method, यानी सर wdv का है, एक एक हेड अ बैलेंस। अभी एक बात ध्यान रखिएगा, इसने कहा एक एक दो हजार बीस। अब जब आपको बैलेंस बोले ना, तो इसका मतलब ये मशीनरी एक एक दो हजार बीस को इसका बैलेंस चार लाख पांच हजार है, लेकिन ये मशीनरी खरीदा गया होगा किसी और रेट पे। जैसे मान लो मैंने बताया कि सपोज करो दस हजार का मशीनरी है, ठीक है, और पहले साल का मैंने डेप लगा दिया, मान लेते हैं इकतीस बारह दो हजार ग्यारह में डेप लगा दिया एक हजार, बचा कितना नौ हजार। फिर ये क्या बन गया बैलेंस। फिर से इकतीस बारह बारह में कितना लग गया एक हजार, बचा कितना आठ हजार। अगर मैं बोलूं कि एक एक दो हजार तेरह में आपका बैलेंस आठ हजार है, तो इसका मतलब क्या आपने इसको आठ हजार रुपए में खरीदा है? नहीं, आपने तो कितने का खरीदा है? तो अगर कोई बोले क्वेश्चन में कि भैया ये इसका है, तो सबसे पहले मान लेना ये कौन सी मशीनरी है, नई है पुरानी? पुरानी। चलो आगे क्या कहता है क्वेश्चन में, क्या ट्विस्ट आता है, एक तो पहले ये समझना है आपको इस पॉइंट से, ठीक है। आगे कहता है the balance its machinery account, जो बैलेंस है इस मशीनरी अकाउंट का ऑन इकतीस तीन दो हजार बीस, आपने ऑन thirty first three two thousand twenty को it sold seventeen thousand part of machine which purchase eighteen में थर्टी थाउजेंड का। सर क्या कह दिया इसने? कहता है भैया इस मशीनरी में से एक हिस्सा बेचा जाएगा जिसको खरीदा गया था सत्रह हजार में, जिसको खरीदा गया था कितने का, और कब खरीदा गया था सत्रह हजार का, इसको एक एक दो हजार अठारह में, और इसी मशीन के टुकड़े को बेच दिया गया। कितने का खरीदा गया था सर? सत्रह हजार कितने खरीदा? अच्छा तीस का खरीदा था, है? चलो कितने का खरीदा था एक इस डेट पे? तीस का। कहता है इकतीस तीन दो हजार बीस में it sold for सत्रह हजार part of machinery which purchase तीस का, इसको बेच दिया भाई। कब बेचा भाई? डेट दे रखा है इकतीस तीन दो हजार बीस को बेच दिया। आगे कहता है एक सात दो हजार बीस को न्यू मशीनरी खरीद लिया, यानी एक सात दो हजार बीस को न्यू मशीनरी एम टू खरीद लिया। सर एक सात दो हजार बीस को एम टू खरीद लिया, कितने का खरीद लिया? छियालीस हजार पांच सौ का खरीद लिया है ना। And install it's the same day, और सेम डे इंस्टॉल भी करवा लिया, कॉस्ट पैंतीस सौ रुपए खर्चा कर दिया, तो प्लस इस पे स्पेंड कर दिया इसने थर्टी फाइव हंड्रेड, तो ये मशीनरी की कीमत पड़ गई आपको पचास हजार रुपए की। इस मशीनरी की कीमत पड़ गई पचास हजार रुपए की। आगे कहता है the company policy change depreciation proportionately, कहता है कंपनी ने डिसाइड किया कि हमारा पॉलिसी चेंज हो जाएगा proportionate during the year made assets ignore depreciation. Sorry change नहीं है, चार्ज है, मैंने चेंज पढ़ दिया। The policy to charge, depreciation charge करने का नियम क्या है? एक्चुअल यूज बेसिस पे, during the year made of assets but to ignore depreciation any period less than 182 days. कहता है जब आप यूज करोगे ना तो किसी एसेट्स का अगर आपने एक सौ बयासी दिन से कम इस्तेमाल किया तो उस पर डेप्रिसिएशन लगाना ही मत उस साल का।
चाहे आप बेचोगे चाहे आप खरीदोगे। अगर मान लेते हैं आपने 1 मार्च को खरीदा है तो तीसरी दिन तो यूज किया साल में, तो डेप नहीं लगेगा। अगर आपने बेचा है मान लेते हैं कि 1 मई को, तो अप्रैल और मई तो तीसरी दिन यूज किया तो उस पर भी डेप नहीं लगेगा। यानी अगर जिस साल में उस एसेट्स को 182 डेज से आपने कम इस्तेमाल किया हो उस साल डेप लगाना मत। 182 डेज से ज्यादा होगा तो फिर डेप लगाओगे। No further purchase has been made 18 से 20 तक कोई भी परचेज नहीं हुआ। इसके अलावा एक्सेप्ट these mention above, इसके अलावा show the machinery account in the books of the company 1/1/2018 को जो मशीनरी अकाउंट बना है उसके अकॉर्डिंगली आपने करना है, यानी 18 से लेके 20 तक। समझ में आ रही है बात आपको? चलिए तो इसके ऊपर हम देखते हैं क्या करना है। सबसे पहले समस्या ये है कि सर इस वाले मशीनरी में से एक पार्ट बिक चुका है और एक पार्ट नहीं बिका, समस्या ये आ रही है। तो एक पार्ट जो बिका है वो पार्ट कितने का था जो बिक गया, तो हमें उसका कॉस्ट पता है कितने का, आ, 30,000 का कॉस्ट कितने का है, तो हम भाई 30,000 और बेचा है 31/3/2020 में, लेकिन ये तो 1/1/2020 है। अकाउंटिंग ईयर क्या फॉलो किया जाएगा? अकाउंटिंग ईयर फॉलो किया जाएगा हमारा अकाउंट्स बुक्स ऑफ अकाउंट 1/1/18 से लेके 31 यानी दिसंबर, यानी सर इसके ठीक 4 महीने 3 महीने बाद बेचा है, इसके ठीक 3 महीने। तो अगर मैं इसमें से पार्ट अलग करूँ, तो इसमें से अगर मैं बोलूं कि सर इसमें से एक पार्ट 17,000 का अलग कर दो तो गलत होगा ये बात, क्योंकि इस दिन 17,000 का थोड़ी ना था ये मशीनरी, ये तो 17,000 का था 2018 के अंदर। तो हमें पहले उस पर डेप लगा लगा के इस दिन तक लेके आना पड़ेगा ताकि हम डेप्रिसिएशन निकाल पाए। यानी सर पहले इसकी वैल्यू को सुलझाओ, यानी 30,000 का मशीनरी था तो कब सर 1/1/2000 कितने का था, तो पहला डेप लग गया होगा, डेप रेट ट्वेंटी पर टेन परसेंट, टेन परसेंट के हिसाब से डेप लगा होगा, तो 2018 में ही डेप लगा होगा, दैट इज 3,000। तो बचा कितना होगा ये 27,000। फिर से 1/1/19 आ गया होगा, फिर डेप लग गया होगा इसके ऊपर कितने, डब्ल्यू डी बी है तो 2700, तो 27,000 में से 2700 माइनस करेंगे 24,000। अब 1/1/20 वही डेट आ गया ना 1/1/20, यानी भाई साहब इसमें 24,300 वाला हिस्सा बिक रहा है और बाकी बच गया 40। ये वाला जो हिस्सा बच रहा है यहाँ पे दैट इज 3, मैं इसको थोड़ा इधर उधर कर दूंगा, चलो 80 700, ये हिस्सा नहीं बिक रहा है।
क्योंकि अगर मैं यहाँ से सत्रह हजार अलग करता तो गलत हो जाता। हम सेम डेट पे उस वैल्यू को निकालेंगे ना, तो पहले हमारा जो मशीनरी बिका है उसको इस डेट तक लेके आए। तो अगर एक इसी के अंदर पार्ट जुड़ा हुआ है, इस डेट पे चौबीस हजार तीन सौ पार्ट है, तो बाकी ये वाला पार्ट है। उसने बोला ये वाला पार्ट बेच दिया, कोई बात नहीं बेच देंगे, ये वाला पार्ट नहीं बेचेंगे। और बेचा कब है आपने? मार्च के महीने में। और मार्च में अगर काउंट करो तो जनवरी फरवरी मार्च नब्बे दिन ही होते हैं। और नब्बे दिन हो रहे हैं तो क्या नब्बे दिन आप इस्तेमाल करके डेप्रीशिएशन लगाओगे उस पर? नहीं लगाओगे। तो सीधा सीधा ये हम क्या करने वाले हैं, सीधा सोल्ड कर देंगे, इस पे डैप ही नहीं लगेगा। और सोल्ड कितने में कर दिया? सत्रह हजार में। तो यहाँ पे आ गया हमारा लॉस, और लॉस कितने का हो गया? चौबीस तीन सौ माइनस सत्रह हजार। इस पे डैप क्यों नहीं लगेगा? सभी बच्चों को क्लियर है क्या? इस पे डैप क्यों नहीं लगाया? क्योंकि सवाल कह रहा है कि आपको less than 180 days no further purchase sales, कहता है ignore depreciation any period less than 182 days. ठीक है, अब सर इस वाले को तो पूरा करना है, कब तक करना है? अठारह से लेके बीस तक बनाना है हमें। ठीक है, अब इस पे डेप्रीशिएशन कब लगेगा? इकतीस बारह दो हजार बीस, तो इसके ऊपर तो पूरा डेप लगेगा। थ्री, ये आ गया चौंतीस छब्बीस तीस, डेट आ गया एक एक दो हजार इक्कीस। हमें कब तक बनाना है? बस बीस तक ही बनाना है हमें। अठारह से कहता है कि machinery accounts close between this this, बनाना कब तक का है? बनाना कब तक का है? क्वेश्चन कहीं कह रहा है नहीं, ये तो बुक्स ऑफ अकाउंट क्लोज होता है। शो द मशीनरी अकाउंट। अच्छा, अब मशीनरी अकाउंट पंगा ये आ गया कि कह रहा है बैक डेट से बनाओ अठारह से, अठारह से बनाना पड़ेगा। पहले सवाल जितने बच्चे लाइव है पहले सवाल समझ पाए, मैं दोबारा इरेज करके दोबारा करूँगा इसको। फिर से एक बार पढ़ दूं इस सवाल को, चलो फिर से पढ़ देते हैं इस सवाल को। चलिए, कहने का मतलब है हमारे पास एक बैलेंस है। कब बैलेंस है? एक एक दो हजार बीस में। सर जो बैलेंस है वो बैलेंस है हमारे पास चार लाख पांच हजार का। ठीक है, और एक और मशीनरी हमने कब खरीद लिया? इस बैलेंस में एक मशीनरी जो था उसको सोल्ड किया है, इसका पार्ट जिसको खरीदा था हमने एक एक दो हजार अठारह में, कितने का खरीदा था? तीस हजार का। और तीस हजार का खरीद के इसको बेच दिया। कब बेच दिया हमने? इकतीस तीन दो हजार बीस में। कितने का बेच दिया? सत्रह हजार का।
ठीक है। अब जो सत्रह हजार का आपने बेच दिया है, अब आपको लेकिन अकाउंटिंग कहता है कि सर 2018 से बनाइए आप। एम टू भी खरीदा गया है, कब खरीदा गया है सर एम टू? एम टू खरीदने की डेट दे रखी है आपको, आपने खरीदा है टोटल छियालीस और पैंतीस पांच सौ, यानी एक सात बीस में, एक सात दो हजार बीस में कितने का खरीदा है एम टू? एम टू छियालीस हजार पांच सौ, छियालीस हजार पांच सौ और इस पे स्पेंड कर दिया, दैट इज थर्टी फाइव हंड्रेड. तो ये बन गया आपका पचास का। लेकिन सवाल ये है कि मुझे कहता है कि आप अकाउंटिंग करिए एक एक दो हजार अठारह से। तो भाई साहब एक एक दो हजार अठारह से जब मैं अकाउंटिंग करूंगा तो मुझे बैलेंस भी तो एक एक दो हजार अठारह का, मानते इसका मिल गया मुझे एक एक, लेकिन बाकी का तो नहीं मिला, तो हमें इसको लेके जाना पड़ेगा बैक डेट पे। अब बैक डेट पे ले जाने का क्या तरीका है, देखो बैक डेट पे कैसे जाएंगे देखना आप। मान लो मैं सपोज करो मैंने कहा मेरा हजार रुपए का है, पहले साल का डेप लग गया सौ रुपए, बचा कितना? फिर डेप लग गया नब्बे, बचा कितना? फिर डेप लग गया एटी वन, बचा कितना? सात सौ उनतीस, यही बचा। अब कितने साल का डेप लग गया? एक दो तीन, तीन साल का लग गया। अगर मैं सात सौ उनतीस आपको दे रहा हूं और तीन साल पीछे जाना है तो ये आपका तीन बार डेप लग चुका है ना इस पे। अब मैं देखो बैक कैसे जाऊंगा, मैं एजम्पशन हंड्रेड से लूंगा, हंड्रेड दस, ये बचा नाइन्टी परसेंट, फिर नौ बचा एटी वन परसेंट, फिर एट पॉइंट वन बचा सेवन टू पॉइंट नाइन परसेंट। तो मैं लिखूंगा सेवन टू पॉइंट नाइन इंटू में हंड्रेड, तो वापस कहां पहुंच जाएंगे हम स्टार्टिंग वाले डेट पे, समझे? यानी मैं एक अजम्पशन लूंगा हंड्रेड परसेंट में से ये जो बच के डेप्रीशिएशन है कितने परसेंट के बराबर है, जितने परसेंट के बराबर है नीचे रख लूंगा परसेंटेज और इंटू हंड्रेड करूंगा तो मैं स्टार्टिंग डेट पे पहुंच जाऊंगा। तो सेम इस वाले सवाल में भी आप देखो क्या कर सकते हैं हम, कब से कब तक है, अठारह से काउंट करना है तो अठारह से सौ रुपए मान लो, ये अठारह में सौ रुपए था, ठीक है, मैं इधर लिख देता हूं इसको, ये दो हज़ार अठारह में सौ रुपए था तो दो हज़ार अठारह में ही हमारा डेप लगा होगा दस रुपए, तो बचा कितना होगा नब्बे। अब आ गया दो हज़ार उन्नीस, फिर उन्नीस में डेप लगा होगा नौ, तो बचा कितना हमारा एटी वन। अब उन्नीस के बाद आ गया बीस, उन्नीस के बाद क्या आ गया बीस, तो बीस तो स्टार्टिंग ही है ये, तो यानी मेरे एसेट्स का वैल्यू एटी वन परसेंट के बराबर होगा, ठीक है। अब एटी वन परसेंट के बराबर होगा तो मैं इसको एटी वन परसेंट पे लेके जाऊंगा। जब मैं इसे एटी वन परसेंट पे लेके जाऊंगा तो एक्चुअल मशीनरी कितने का माना जाएगा, जो मशीनरी होगा four five divided by eighty one into में बताओ क्या वैल्यू आया, एक जीरो और है इसमें। तो साहब ये मशीनरी कितने का था इस डेट पे? पांच लाख। अब सीधा सीधा कहानी बन गया। अब इस पांच लाख के दो हिस्से कर देंगे। सर दो हिस्से क्यों? क्योंकि एक पार्ट बिकेगा भी तो, है कि नहीं? तो एक पार्ट जो बिक रहा है वो कितने का है और जो नहीं बिक रहा वो कितने का है? वो कितने का है? चार सत्तर। अब हम depreciation लगा लेंगे और बना सकते हैं आराम से। Depreciation एंड में लगेगा, कब लगेगा depreciation सर? इकतीस बारह को लगेगा। अगर दस परसेंट है तो कितना लगेगा? सैंतालीस हजार। wdv है ना, तो चार सत्तर इंटू दस परसेंट, बयालीस तीन हजार। अब ये आ, जो है हमारा, ये क्या डेट चल रहा था सर? ये डेट जो हम लेके आए हैं वो लेके आए हैं एक एक दो हजार अठारह पे, यही लेके आए ना। अब अठारह से लेके अब ये क्या आ गया हमारा उन्नीस, ये क्या आ गया एक एक उन्नीस, फिर इस पे डेप लगेगा टू टेन परसेंट यानी बयालीस तीन सौ, तो ये आ जाएगा हमारा थ्री एट जीरो सेवन। वो भी देखो पहले भी निकाला था, ये आ गया हमारा एक एक दो हजार बीस। अब एक साल और लगाना है क्योंकि इकतीस बारह करना है, फिर से ten percent, three eight zero seven zero, three four two six three zero, ये हो गया हमारा। ठीक है, इस वाले पार्ट पे हम depreciation लगाते हैं तो depreciation लगेगा तीन हजार, बचेगा कितना? सत्ताईस हजार। फिर से माइनस करो depreciation, कितने? सत्ताईस सौ। तो जब अगर हम इसमें से चौबीस हजार, और क्योंकि ये आपने कुछ समय बाद बेचा है तो इसके ऊपर एप्लीकेबल होगा ही नहीं, आपने इस साल का डेप नहीं लगाना है क्योंकि 182 डेज से बिफोर बेच दिया, सत्रह हजार का बेच दिया, तो यहाँ पे लॉस हो गया कितने का? कितने का? सात हजार। और ये वाला सिर्फ एक ही साल जाएगा, इकतीस बारह दो हजार बीस। अब चेक करो क्या ये हमारा एक सौ बयासी दिन से ऊपर बन रहा है, चेक करो। ये सात को खरीदा है ना जुलाई में, हाँ कितने बन रहे हैं नोट? अरे आप आंसर देख के बात कर रहे हो, देखो अब नोट पेपर में मिलेगा आपको। हाँ छह छह महीने नहीं होते आपका, किसी में इकतीस दिन भी है, एक सौ बयासी दिन का मतलब एक सौ बयासी दिन। अरे यार आपको गिनना पड़ेगा इसमें। कैसे गिनेंगे? आपका जुलाई है, जुलाई में इकतीस, जून में तीस, जून के बाद अगस्त में इकतीस, सितंबर में तीस, अक्टूबर में इकतीस, नवंबर में तीस और दिसंबर में इकतीस। कितने दिन हो गए? एक, दो, तीन, चार और तीन, छह, नौ, बारह, पंद्रह, नहीं, तीन, छह, नौ, बारह, तीन, पंद्रह, तीन, अठारह, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात। कितने दिन बन रहे हैं बताओ? दो सौ तो देखो क्या एक सौ बयासी दिन से ज्यादा इस्तेमाल हुए? अभी आप बोल रहे थे एक सौ दस, लिख के कर लो, ठीक है, तो हो गया। तो क्या इस पे डेप्रीसिएशन लगेगा? अब लगेगा सर। अब मुद्दे की बात है, डेप्रीसिएशन पूरे साल का लगेगा या फिर जितना टाइम यूज किया है उतने टाइम का लगेगा, ठीक है। अब क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, क्या कहता है। The policy, the company policy charge depreciation proportionate to actual use during the year, जितना यूज होगा, made of assets, but to ignore depreciation any period less than 182 days, no further आपका purchase sales has been made between 18 से 20। कहता है कि भैया पॉलिसी ये है कि अगर आपने एक सौ बयासी दिन से कम का इस्तेमाल किया तो डेप्रीसिएशन लगाना ही नहीं है, इग्नोर करो। लेकिन अगर एक सौ बयासी दिन तक है तो जितना इस्तेमाल किया है उतना डेप लगेगा। प्रपोर्शनेट वर्ड है यहाँ पे, तो जितना इस्तेमाल किया है उतना लगेगा। तो भाई साहब हमने कितना इस्तेमाल किया है इसको देखा जाए तो सात महीने होते हैं, छह महीने होते हैं, सात महीने, फिर गड़बड़ कर रहे हो। जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, तो पीछे मैंने कितने लिए थे? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात महीने बन रहे थे। जुलाई, अगस्त, नहीं जून था, जुलाई था, जुलाई है। एक मिनट रुको, फिर दोबारा काउंट करेंगे डेट। तो जुलाई कितने दिन? इकतीस, अगस्त इकतीस, सितंबर तीस, अक्टूबर इकतीस, नवंबर तीस, दिसंबर इकतीस। काउंट करो, तीन, एक, दो, तीन, चार, और तीन छः नौ बारह पंद्रह अठारह, वन एटी फोर डेज। तो कंफर्म है ये होगा ही होगा। तो यानी अब छह महीने का लगाएंगे, छह महीने का कितना लगेगा सर? छह महीने का लगेगा दस परसेंट के हिसाब से पच्चीस सौ, और ये बचा हमारा सैंतालीस पांच सौ। किसी नोट की कोई आवश्यकता नहीं है इसमें, ठीक है। अब बस हमारा सारा काम हो गया, अब इसकी पोस्टिंग करनी है। तो इस क्वेश्चन में हमने क्या सीखा मेजर पार्ट सर? इस क्वेश्चन में हमने मेजर पार्ट ये सीखा कि किसी मशीनरी को अगर हमें बैक डेट पे ले जाना हो तो कैसे ले जाया जाएगा, ठीक है। आ जाइए, एक को टू बैंक से खरीद लिया आपने सर, कितने का खरीदा परचेज? परचेज आपने कितने का? पांच लाख का। फिर इकतीस बारह को आपने बाय डेप्रीशिएशन लगा दिया सर, डेप्रीशिएशन दोनों जोड़ के लगाओगे सैंतालीस और तीन पचास। दूसरी मशीनरी अभी तो खरीदा नहीं, अभी तो चल ही रहा है कहानी सर। ये पचास, पांच लाख और यहां भी पांच लाख। बाय बैलेंस सीडी पैंतालीस हजार, इकतीस बारह। अब आ जाएगा एक एक उन्नीस, टू बैलेंस पैंतालीस नहीं चार पचास, चार लाख। और फिर इकतीस बारह को फिर लगेगा बाय डेप्रीशिएशन, कितने लगेंगे? फोर्टी फाइव थाउजेंड। इस साल तो बिका नहीं, फोर फिफ्टी। बाय बैलेंस कब लगेगा? इकतीस बारह, माइनस करोगे तो चार लाख। अब आ जाएगा एक एक बीस, टू बैलेंस एक एक बीस, टू बैलेंस बीडी चार लाख पांच हजार। अब इकतीस बारह, इकतीस बारह से पहले बेचेंगे हम इसे। कब बेचा है हमने? इकतीस तीन को बाय बैंक से, बैंक से बेचा है ना हमने, कितने का बेचा है? सत्रह हजार। अब लॉस भी हो गया इकतीस तीन को by profit and loss, loss कितने का हो गया? सेवेंटी थ्री हंड्रेड। और खरीदा भी हमने कब? एक सात को टू बैंक से हमने परचेज कर लिया।
सर परचेज कितने का किया? पचास हजार। अब डेप्रिसिएशन लगेंगे इकतीस तीन को, बाय डेप्रिसिएशन नंबर वन बचे हुए पार्ट पे कितना लगेगा सर? अड़तीस, अड़तीस जीरो सत्तर, और फिर से इकतीस तीन पे बाय डेप्रिसिएशन नंबर टू पे पच्चीस सौ। ठीक है, अब बस सिंपल बैलेंस सीडी निकालना है। तो चार लाख पचपन हजार, चार लाख पचपन हजार बाय बैलेंस सीडी इकतीस तीन को, इकतीस तीन लिख दिया, देखो गड़बड़ हो गई ना, बारह आएगा ये। तो चार लाख पचपन हजार माइनस सत्रह हजार माइनस तिहत्तर सौ माइनस अड़तीस सत्तर माइनस पच्चीस सौ, ये आ गया थ्री नाइन जीरो। चेक करिए, हाँ ठीक है। तो इस क्वेश्चन में क्या सीखा सर? पेपर में ऐसे करेंगे, पहले नोट्स बनाएंगे, पहले पहले आपने नोट्स बनाना है, वर्किंग नोट करना है, फिर आपको लेजर पोस्टिंग करना है। दो पेजेस होगा, एक पेज पे वर्किंग नोट, एक पेज पे ये। अगर आपने ये वर्किंग नोट नहीं बनाया तो आपके मार्क्स नहीं मिलेंगे। देखिए क्लियर, बताएं, देखें अगले पॉइंट। चलिए ये भी होमवर्क में दिया था लेकिन हो गया, ये तो बाद में करेंगे, अभी इसमें है क्या ये अभी करा लेते हैं। Total expense this this this, the scrap value machine this this this. आपने एक देवा प्रिंटर से आपने एक पांच साल लाइफ है, एटी सिक्स थाउजेंड इंश्योरेंस है, कैरिंग कॉस्ट सात हजार है, टोटल एक्सपेंस पच्चीस हजार है, अकाउंट रिपेयर द कर रहा है इसने, द स्क्रैप वैल्यू इतने का है, द एनुअल रिपेयर हर साल इसमें रिपेयर करा रहा है, इसका कोई वैल्यू नहीं रह जाता। मशीनरी बेचा है, सिंपल क्वेश्चन आप होमवर्क में लिखिए। कहता है कि हमने एक प्रिंट, आ, प्रिंटर कंपनी ने एक मशीनरी पांच साल के लिए खरीदा एटी सिक्स, उस पर खर्च कर दिए सात हजार, ऐड हो जाएगा, दो हजार और कर दिए, ऐड हो जाएगा, और टोटल एक्सपेंस पच्चीस हजार, ये भी ऐड हो जाएगा।
छह चार दस, दस, टोटल एक्सपेंस कितना हुआ पच्चीस हजार ऑन अकाउंट इट्स रिपेयर, तो रिपेयर का पच्चीस हजार इसमें ऐड नहीं होगा। द स्क्रैप वैल्यू पांच हजार है। भैया रिपेयर कब कराया, सोलह में खरीदा और सोलह सत्रह में रिपेयर करा रहे हो, टाइम नहीं दिया, ठीक है। तो ये वाला पार्ट कुछ भी नहीं हुआ इस साल, रिपेयर तो नहीं होगा। और बाकी के जो ये रिपेयर है ना, ये बाद में जब एसेट्स खरीदने के बाद कोई भी पार्ट आप रिपेयर करवाते हो तो मशीनरी का हिस्सा नहीं माना जाता, तो इसे लेंगे ही नहीं। तो हमारा मशीनरी सिंपल है और बिना फॉर्मूले वाला जो लगाया था ना एसएलएम में, उसके हिसाब से लगाओगे, इतने का बेचा अकाउंट्स बुक्स ऑफ अकाउंट बना लोगे, हो जाएगा ये भी होमवर्क में। चलिए आगे देखते हैं, CU Chaudhary Charan Singh university BCom honours 2001 में पूछा गया क्वेश्चन, प्रोविजन फॉर depreciation, अभी नहीं, ये वाला भी अभी नहीं। ये वाला क्या है भाई, ये क्या लगाया है, change diminishing balance method, straight line method, purchase hire purchase, ये भी अभी नहीं, ये हो गया, ये भी हो गया। प्रोविजन फॉर depreciation अभी नहीं, प्रोविजन मेथड अभी नहीं, ये हो गया। सेल ऑफ एसेट्स होमवर्क में दिया था, बताइए ये क्वेश्चन हो गया आपका, ये हो गया होमवर्क में सोलह, सिक्सटीन हुआ क्या होमवर्क में बताइए जो बच्चे लाइव में। किशन किसना आपने पता नहीं कौन सा कहा, नो नंबर बता दो। ये हो गया होमवर्क में, नहीं किया, करा ही नहीं है, हुआ नहीं, इसे होमवर्क में टिक करो। संडे को टेस्ट भी रखते हैं फाइनल अकाउंट का। हम्म, डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड ये हो गया होमवर्क में। चेंज मेथड ये क्वेश्चन हुआ, अभी लिख रहे हो आप होमवर्क? हाँ अब देखो इसमें क्या कह रहा है, डेबिट बैलेंस जो आज करवाया ना मैंने, तो डेबिट बैलेंस का मतलब भाई साहब ये पुराना है, चलो इसको बता ही देते हैं, आज करा है हमने वैसे ही।
क्या कह रहा है, एक हमारे पास पुरानी मशीनरी है जिसका कीमत ये है, ओल्ड मशीनरी, और मशीनरी अकाउंट प्रिपेयर कब से करना है, 16-17 से लेके 19-20, और डेबिट बैलेंस कब का दे रखा है आपको 2019, यानी फिर से इसे बैक डेट पे पहुंचाना पड़ेगा, ठीक है। और बैक डेट पे कैसे पहुंचाते हैं आपको पता है, 16-17 मान लो 100 रुपए, 10 लग गया, 10% है ना रेट, 15% है ना, 15 लगाओ, 15 लगा तो बचा 85। 16-17 के बाद क्या आ गया, 17-18, 17-18 पे फिर से इस पे लगाओगे, एसएलएम लग रहा था पहले, डब्ल्यूडीबी लग रहा था पहले, डिमिनिशिंग लग रहा था, तो 85 पे 15% लगाओगे दैट इज 12.75, ठीक है, माइनस करोगे तो 72.25, ये आ गया हमारा 18-19, और 18-19 में ही हमने खरीदा भी है, 19 के अंदर ही खरीदा है ना, तो यानी जो ये वैल्यू दे रखा है 147390, ये कितने परसेंट के बराबर है, 72.25 इंटू में 100। सर ये मशीनरी हो गया हमारा 2,04,000 का। अब यहां से डेप्रीशिएशन लगा के आप चालू करोगे, समझ में आया? हो जाएगा, अभी करा हमने ऐसा क्वेश्चन है ना, हो जाएगा। तो आगे कहता है कि the company provide first April 2016 the following participate charging depreciation full year. कहता है following the participate of charging full year depreciation every year on diminishing balance method 15% per annum. 2019 को however decide the change method, इसने क्या कर लिया, स्ट्रेट लाइन मेथड कर लिया। तो इसके बाद जब करोगे ना 2019 के बाद आप एसएलएम लगा देना, वो तो सिंपल हो जाएगा हमारा फाइनल। तो देखो एग्जाम में 2017 में भी आया हुआ है ये du के अंदर क्वेश्चन, और क्वेश्चन मैंने फिर से कहूंगा या तो प्रोविजन का आएगा या चेंज मेथड, दोनों में से एक ही आएगा आपके एग्जाम में। सिंपल वाला बहुत रेयर केस है कि आ जाए, नहीं तो चेंज मेथड और ये, और ऑनर्स प्रोग्राम कभी मत समझना, कई बार प्रोग्राम का पेपर टफ आ जाता है ऑनर्स से। कर लोगे? इसने लास्ट में बोल दिया कि एज पर ए एस टेन, तो इसका कोई रेलेवेंसी नहीं है, आपको प्रॉपर्टी प्लांट जो 10 का है उसी के अकॉर्डिंग। हाँ ये है हमारा एक चार से, एक चार से अप्रैल से लेके जब 16-17 वर्ड दे ना, दो ऐसे 16-17 जब आपको ये दे दे तो आपका 1 अप्रैल से शुरू होने वाला साल है ये, ठीक है। चलो ये वाला क्वेश्चन तो दिया नहीं, टन वाला ये दिया होमवर्क में, बताओ चेंज मेथड। अब यहां पे भी वही कहानी है, बुक वैल्यू ध्यान दो।
यहाँ पे भी क्या कह रहा है क्वेश्चन में, the book value of plant खरीदा नहीं है, यानी एक एक दो हजार अठारह को मेरे पास वैल्यू कितना है, और द न्यू मशीनरी खरीद लिया इसने इस पे, और आपको अकाउंटिंग डेप्रीशिएशन कब से कब के लिए बताना है, प्लांट एंड मशीनरी अकाउंट इकतीस मार्च तक बनाना है, तो इसमें रिद्रो पीछे जाना नहीं पड़ेगा। और जब पीछे जाना पड़ता है ना, जैसा अभी हम दो क्वेश्चन में गए ना पीछे, उसको बोला जाता है रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट। तो कई बार सवाल में हो सकता है रिट्रोस्पेक्टिवली बनाना है, तो रिट्रोस्पेक्टिव का मतलब होता है पीछे से आपको अकाउंट बनाना है, ठीक है। तो इसमें कोई न्यू वर्ड है ये जो आपको ध्यान रखना है। सर वर्किंग नोट चार्ट बना के भी दिखाना, दिखा सकते हैं? हाँ बिल्कुल दिखाना तो पड़ेगा, दिखा सकते हो। चलिए ये भी होमवर्क में था, हुआ ही नहीं हुआ पहले ये बताओ, नहीं हुआ तो करना पड़ेगा, जल्दी बताओ फिर फटाफट, नहीं तो आगे जाने का ना देखो कोई फायदा नहीं है, मैं आगे चला जाऊँगा फिर मेरे से आप दस दिन बाद बोलोगे ना चैप्टर खत्म होने का सर डेप्रिसिएशन का डाउट क्लियर, तो पॉसिबल नहीं है, और इतना समय भी नहीं है कि मैं आपको बैक में जाके कराऊँगा, फिर तो मैं आगे फर्दर बढ़ूँगा सीधा सीधा। तो अब लास्ट चांस है ये आपका, जिसने नहीं करा ये होमवर्क जरूर कर ले, और होमवर्क करने के बाद मैच कर ले ताकि डाउट क्लास में ले ले। इसके बाद बस छोटा सा दो कॉन्सेप्ट बचते हैं, आपको भी पता है। पहले हम, अ, रिवैल्यूएशन वाला करेंगे, फिर प्रोविजन और डिस्पोजल एक ही साथ हो जाना है हमारा। चलिए provision for depreciation sale of assets change method हो गया, ये ये नहीं दिया, प्रोविजन आ गया इसमें, बस इतने ही थे। पहले आज वाला क्वेश्चन भी नोट ही कर लो फिर, क्योंकि फिर टाइम बचेगा नहीं। यही कराना है आज, हाँ इसको नोट कर लीजिए फटाफट।